अब हम लोग यहां पर नेक्स प्रॉल्म के उपर बात करने जा रहे हैं जो NCRT का है और यह सकेंड प्रॉलम है NCRT एक्सराइज का और यह आपका पावर से रिलेटेड है कुस्तन कहा जा रहा है कि यह चार आप्सन है जिसमें आपको कहा गया कि कौन सा टर्म इसमें से इलेक्ट्रिकल पावर को रिपरेजेंट नहीं कर रहा है तो आप सोची रिलेक्ट्रिकल पावर के वारे हमारी क्या बात वी थे बीटिञ्टिकल सर्कुट लेते हैं उसके क्रॉस के पोटेंशल डिफरेंस भी होती है और उससे to vi ohms law काता है कि v equal to ir तो मैं v की जगह पे ir प्लेस कर देता हूँ तो जब ir प्लेस कर दूँगा तो p हो गया ir into i which will come out i square r इसके अब पावर vi के एकवल होगा तो यह correct है पावर i square r के एकवल होगा तो a भी correct है तो a और c दोनों प्लेस कर देते हैं तो जब प्लेस कर देंगे तो p किसके प्लेस कर देंगे तो p किसके को जाएगा v into v by r which will come out v square by r इसका पावर 3 हो गए एक vi दूसरा i square r and तीसरा v square by r तो इसमें से यह correct है यह correct है और यह correct है तो यह वाला रिपर्जिट नहीं कर रहा है तो the correct option will be b जो कि रिपर्जेंट नहीं कर रहा है पावर को तो इस तरीके से मैंने आपके सामने डिस्ट्रस किया अब मैं next problem के उपर जा रहा हूं